उन्नीस सौ इकहत्तर की जंग। जंग शुरू हुई पूर्वी पाकिस्तान से, जहां दुश्मन के ऊपर चारों तरफ से कसते हमारी फौज के शिकंजे से पाकिस्तान का दम घुटने लगा। उस शिकंजे को ढीला करने के लिए पाकिस्तान ने अपनी पूरी ताकत से जम्मू सांबा सीमा पर हमला करने का फैसला किया। पर इधर होशियार थी हिंदुस्तानी फौज और होशियार थे सिंह। पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर उन्होंने अपने सिपाहियों के साथ रात के अंधेरे में हमला करते हुए दुश्मन की सीमा में घुसकर भारी गोलाबारी के बीच बसंतर नदी पार करके एक भीषण लड़ाई के बाद जरपाल पर कब्जा कर वहीं मोर्चा बना दिया। सवेरा होते ही दुश्मन ने जरपाल वापस लेने के लिए जबरदस्त हमला किया। मेजर होशियार सिंह के कुछ जवान शहीद हो गए।
जवानों, तुम्हारी मौत का हिसाब दुश्मन को लाशों के ढेर से चुकाना पड़ेगा। इस जमीन को मैं उनका कब्रिस्तान बना दूंगा।
दुश्मन हमले पे हमला करता रहा, पर मेजर होशियार सिंह की हुंकार के आगे टूटता रहा। अगले हमले में दुश्मन ने टैंकों की अपनी पूरी ताकत से घेर कर हमला कर दिया। पासा दुश्मनों की तरफ पलटने लगा, पर तभी टैंक रेजिमेंट के सेकंड लेफ्टिनेंट अरुण खेत्रपाल अपने तीन टैंकों के साथ आगे बढ़े। दुश्मन की गोलाबारी के बीच एंटी टैंक माइंस और बसंतर नदी पार कर ली। और फिर तो उन्होंने वो तांडव मचाया, वो तांडव मचाया कि दुश्मन का चक्रव्यूह बिखरने लगा। दस टैंक तो वहीं नेस्तो नाबूद कर दिए। पर तभी
अरुण, तुम्हारा टैंक हिट हो चुका है, उसमें आग लग चुकी है। टैंक छोड़ दो और पीछे हट जाओ।
जब सिपाही को आगे बढ़ने को कहा जाए तो वो आदेश होता है, पीछे हटना एक विकल्प। लेकिन सेकंड लेफ्टिनेंट खेत्रपाल ने अपने सामने दो ही विकल्प छोड़े थे, विजय या वीरगति।
सर, मेरे टैंक की गन अभी भी फायर कर रही है। ना तो मैं टैंक छोड़ूंगा ना इन दुश्मनों को।
तभी एक गोला और उनके टैंक पर गिरा। सेकंड लेफ्टिनेंट अरुण खेत्रपाल को विजय भी मिली और वीर गति भी। और फिर मेजर होशियार सिंह ने बाकी बचे दुश्मनों का काम तमाम कर दिया।
उधर पूर्वी पाकिस्तान के हर मोर्चे से आ रही शर्मनाक हार से ढाका में बैठे पाकिस्तानी हुक्मरानों के हाथ पांव फूल रहे थे। पर यहां पश्चिमी सीमा से जब उनकी पराजय की खबर आई तो उनकी आखिरी उम्मीद भी खत्म हो गई। और अपने विजय अभियान के आखिरी चरण में जब ढाका की गलियों में हिंदुस्तानी टैंकों ने प्रवेश किया तो पाकिस्तान का दम घुट गया और पूर्वी पाकिस्तान में इंसानियत के लिए खतरा बन चुकी तिरानवे हजार की फौज ने आत्मसमर्पण कर दिया। एक नए मुल्क बांग्लादेश का जन्म हुआ, पर पूरी दुनिया हमारी फौज और हमारे वतन की ताकत की इज्जत करने लगी।
ताकत वतन की तुमसे है, हिम्मत वतन की तुमसे है, इज्जत वतन की तुमसे है, इंसान के हम रखवाले। ताकत वतन की हमसे है, हिम्मत वतन की हमसे है, इज्जत वतन की हमसे है, इंसान के हम रखवाले।